मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। For the next moment, allow yourself to be a human being rather than a human doing. नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम medieval history of India से लेक्चर नंबर 9 पे डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम रिलीजियस मूवमेंट को स्टार्ट करेंगे और आज का हमारा टॉपिक होगा भक्तिज्म। हम नेक्स्ट लेक्चर में जो इसका नेक्स्ट सेकंड टॉपिक है रिलीजियस मूवमेंट से sufism, उसे स्टडी करेंगे। सो आइए हम भक्तिज्म को शुरुआत करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, this is my Facebook page, this is my Telegram channel and this is my YouTube channel. So bhaktism, जैसे कि आप एक इस पिक्चर में देख रहे हैं कि यहाँ सेंट्स है, भक्तिज्म से जुड़े हुए जो लोग होते हैं वो सेंट्स होते हैं ना। तो ये जो लोग होंगे इन ये इनके क्या फीचर्स है, क्या होता है भक्तिज्म, अगर आपको कुछ भी आइडिया नहीं है तो आपके आज सभी आइडियाज जो है वो क्लियर होने वाली है रिलेटेड टू भक्तिज्म। और भक्तिज्म ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है for your examination, any competitive examination, specially UPSC. So आइए एक बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं अबाउट भक्तिज्म। सो भक्तिज्म की अगर हम बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन सोचते हैं तो bhakti movement was based on, अच्छे से याद रखिएगा, जो bhakti movement है was based on the doctrine that the relation between the God and the man is through love and worship rather than through performing any ritual और religious ceremonies. सो ये तो इन्फॉर्मेशन, ये तो इसकी डेफिनेशन की तरह हो गई। तो हम देख लेते हैं ये इसका मीनिंग क्या है। सो bhakti movement किस चीज़ पे बेस्ड है, तो याद रखिएगा ऐसा doctrine है जिसमें रिलेशनशिप बिटवीन द गॉड और मैन, यानी हमारे बीच में और भगवान के बीच में जो रिलेशनशिप है वो एक लव और वर्शिप से दिखाई जा रही है। सो, जिसे हम पूजा कह सकते हैं, बट बहुत अलग तरह की वर्शिप है जो ये bhakti movement के सेंट्स करते हैं। तो वो आपको पहले जैसे जो दिख रही थी जैसे रिचुअल्स एंड ऑल, है ना। So rather than performing any ritual, कोई भी रिचुअल्स है, कुछ प्रथाएं बता दी कि ऐसा कीजिए, ये यज्ञ कीजिए, इससे ये सब होगा, वो सबको यहाँ ठुकराया जाता है bhakti movement में। और जितने भी रिलीजियस ceremonies है वो सब ठुकराई जाएगी और जो भी होगा वो लव और वर्शिप से होगा, जो कि इंसान खुद खुद से करेगा, किसी की ज़रूरत यहाँ नहीं पड़ेगी। इसे bhakti movement कहते हैं, जो कि बहुत अच्छी तरह से एक सोशल डेवलपमेंट की तरफ जाते हुए हमें दिखती है। तो हम देख लेते हैं bhakti movement के, अब हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन देखी, आगे और आपको bhakti movement के बारे में पता चलते रहेगा। सो आइए इसके सबसे पहले फीचर्स जान लेते हैं, तो ये सब कैसे किया जाता है। सो सबसे पहले मैंने ये कहा आपको कि इंटेंस लव एंड डिवोशन, है ना, भगवान के लिए आपका डिवोशन रहना और लव रहना, यही वो चीज़ है जो आपको मोक्ष तक पहुंचाएगी, मीन्स ऑफ सल्वेशन, आपको मोक्ष हासिल कराएगी, वो यही है, भगवान के लिए प्यार और उनके लिए डिवोशन, है ना। सो डिवोशन जिसे हम भक्ति भाव कह सकते हैं, ये सब होना चाहिए। सेकंड है unity of God, universalism and repeating one truth, true name again and again.
So unity of God, universalism या फिर repeating one true name again and again, इसे हम कह सकते हैं कि सभी जो भगवान है वो एक ही है, यूनिटी है। सो हमें इनमें डिवीजन नहीं करना है कोई, तो ये सब यहाँ पे हमें देखने मिलता है। ये Bhakti movement का एक और बहुत अच्छी एक फीच-, फीचर है। नेक्स्ट ये है कि रिजेक्शन ऑफ रिचुअल्स, रिचुअल्स और सेरेमनी जो भी रिलीजन में चलती थी, जिसके लिए हमें कुछ प्रीस्टली क्लास की या फिर जो भी, अ, अ, पंडित और जो भी लोग थे जो ये कर सकते थे, उन्हें, अ, उनके यू-, उनको उनके थ्रू करने की ज़रूरत पड़ती थी, हम खुद से नहीं कर पाते थे। तो यहाँ पे उन्होंने यही कहा कि ये सब हम नहीं करेंगे, हमारा जो वर्शिप करने का तरीका है वो थोड़ा सा अलग होगा। यहाँ पे कोई कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं चलेगा, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं चलेगा यानी keeping an, keeping an open mind on religion and gender issues, है ना। तो रिलीजन हो या जेंडर इश्यूज हो, उस पर हम अपना ओपन माइंड रखेंगे, है ना। तो ऐसा कुछ भी एक ऑर्थोडॉक्सी जैसी चीज़ नहीं होगी, जेंडर भी हो, मेल फीमेल हो, वो भी यहाँ पे इशू नहीं रहेगा, सभी लोगों को अलाउ रहेगा ये करना। They allow both men and women to seek salvation, है ना। तो दोनों मेल हो चाहे फीमेल हो, एक टाइम पे सोसाइटी में जो फीमेल का स्टेटस है वो बहुत डाउन होते जा रहा था विमेन का, तो इन्होंने यही कहा था कि मेल हो चाहे विमेन हो, इन सभी को, अ, राइट है कि वो सैल्वेशन हासिल कर सकते हैं, यानी मोक्ष हासिल कर सकते हैं। अ, they even took their meals together, है ना। तो कॉमन किचन में मील्स भी ली जा रही थी, चाहे कोई भी रिलीजन के हो, कास्ट के हो या फिर वुमेन हो, मेन हो, सभी एक साथ बैठ के मील्स लिया करते थे। ये एक तरह से यूनिटी दिखाती थी और इक्वालिटी दिखाती थी। They condemn women infanticide and sati practice. उन्होंने सती प्रैक्टिस हो गया या वुमेन इन्फेंटिसाइड हो गया, इन सब जैसी जो सोशल इविल्स है उन सबको इन्होंने अपोज किया और बहुत ही सोसाइटी को अच्छी तरह से डेवलप करने की कोशिश की गई, है ना। सो वुमेन इन्फेंटिसाइड या फिर आप, अ, फीमेल इन्फेंटिसाइड को, अ, जो मीनिंग होता है, अगर आपको वो पता होगा कि डेलिबरेट किलिंग्स होती है of new born female children, है ना। तो न्यू बॉर्न फीमेल चिल्ड्रन जो है उन्हें मार दिया जाता है, तो ये सब बहुत बुरी चीज़ें हैं। सो ये सबको रोकने की काफ़ी कोशिशें की गई, लोगों को उन्होंने इस तरह से मैसेज दिए। उसके साथ using local and regional languages, उन्होंने जो भी लैंग्वेज यूज़ की वो लोकल या रीजनल लैंग्वेज थी, क्योंकि अगर आप ऐसी कोई लैंग्वेज यूज़ करते हो जो कॉमन मासेस को नहीं समझती है, फॉर एग्जाम्पल संस्कृत का इस्तेमाल किया जाएगा कभी, तो ये लोगों को नहीं समझ पा रहा था। तो इन लोगों ने वही चीज़ें, अ, जो भी लिखी रहेगी वो सब लोगों तक पहुँचाई लोकल और रीजनल लैंग्वेज में, या फिर अपनी जो भी वो मैसेज देना चाहते थे वो लोकल और रीजनल लैंग्वेज में पहुंचाए, जो कि लोगों तक ईजिली पहुंचने लगे और लोगों को अच्छे से ये चीज़ें समझने लगी। ये भी एक बहुत पॉजिटिव सी चीज़ हमें देखने मिली। सेकेंड ये कि they stress the idea of personal God. उन्होंने ये भी कहा कि पर्सनल गॉड है, तो सबके अप अपने कोई पर्सनल गॉड हो सकते हैं जिसको आप वर्शिप कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं। और ये सब जो भी गॉड रहेंगे ये सब एक, एक ही है, एक ही रहेंगे और सबके अप अपने पर्सनल रिलेशन बनाने के यहाँ पे मौका दिया जाएगा सबको। तो ये मेन आइडिया जो है पर्सनल गॉड की, ये भी इन्होंने यहाँ पे इस पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस किया। और need of a true guru teacher to realise God, है ना। तो एक गुरु या फिर टीचर की ज़रूरत होती है जो कि आपको ये सब चीज़ें सिखाएगा कि इसे किस तरह से किया जाता है। They propagated equality and spirit of brotherhood like Sufis, है ना। सूफी में भी यही चलेगा कि इक्वालिटी और स्पिरिट ऑफ ब्रदरहुड स्प्रेड करने की बहुत ज़्यादा इन लोगों ने कोशिश की, चाहे sufism हो चाहे भक्तिज्म हो, सूफी सेंट हो चाहे भक्ति सेंट हो। इक्वालिटी हर, हर एक रिलीजन हो, कास्ट हो, जेंडर हो, सब चीज़ को, सभी इक्वालिटी पे फोकस किया गया और स्पिरिट ऑफ ब्रदरहुड भी थी, यानी सब हम सब भाई हैं, फ्रेटर्निटी वाली फीलिंग हम में आएगी, हम सब भाई बहन हैं, ये सब फीलिंग यहाँ पे दी जाएगी। इस तरह के मैसेज यहाँ पे प्रपोगेट किया जाएगा। दे डिस्पाइज प्रीस्ट, है ना, तो प्रीस्ट जो है उन्हें तो उन्होंने रिजेक्ट किया था, प्रीस्ट की ज़रूरत नहीं है। Who they thought were middle man and instead focus on establishing personal connection with God. उन्होंने यही कहा कि ये एक मिडल मैन है, यहाँ पे अगर गॉड है और यहाँ पे हम हैं तो बीच में एक जो प्रीस्ट है ये क्यों हमारा मैसेज पहुंचाएगा गॉड तक, हम डायरेक्टली पहुंचाएंगे अपना मैसेज गॉड तक। सो इन्होंने ये जो है प्रीस्टली क्लास इसे पूरी तरह से अपोज किया और इसे ये जो आइडिया थी प्रीस्टली प्रीस्ट रहने की ये रिजेक्ट की गई। सो ये सब बनते हैं फीचर्स ऑफ bhakti movement. अभी आपको उनके आइडियाज़ पता चल गए और किस तरह से काम करते हैं ये पता चल चुका है। सो, अब हम देखते हैं इनका ओरिजिन कैसे हुआ। सबसे पहले ओरिजिन की अगर बात करें तो bhakti movement का ओरिजिन जो हुआ वो सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में हुआ, स्पेशली Tamil Nadu में हुआ, between sixth to tenth century AD. धीरे धीरे वो percolated होने लगा नॉर्दर्न बेल्ट में, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में वो पहुंचने लगा 15th century AD तक, और 15th century AD तक साउथ नॉर्थ पूरे इंडिया में ये छाया हुआ था। बहुत ही एक अच्छी चीज़ें कुछ देखने मिल रही थी हमें bhakti movement के थ्रू। अब जैसे कि हम देख चुके हैं कि ये जो भी मूवमेंट थी, bhakti movement थी, इसकी शुरुआत SOUTH INDIA से हुई, स्पेशली Tamil Nadu से हुई। तो देख लेते हैं कि किस तरह से ये जो सेंट्स थे, भक्ति सेंट, ये कौन थे और इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। South India, in South India Bhakti saints were divided into two main groups of, है ना, मेन ग्रुप्स। एक होता है nayanars, जो जिनको शिवा डिवोटी कहते हैं, और एक होता है alva, alva यानी विष्णु डिवोटीज। alva और जो nayanar है, इसमें अगर हम दोनों का, दोनों के कुछ फीचर्स देखें जो कॉमन फीचर्स है, उसमें हम देखते हैं कि अपोज टू ब्राह्मणिकल डोमिनेशन, जो ब्राह्मणिकल डोमिनेशन चलता था, जैसे प्रीस्टली क्लास है, प्रेजेंस ऑफ प्रीस्ट है, ये सब की जरूरत है, इनको इन्होंने अपोज किया था। And were also oppose to Jainism and Buddhism. उन्होंने जैनिज्म और बुद्धिज्म में भी जो चीज़ें लिखी है उसे भी अपोज किया। जितने भी अगर देखोगे उनके मोस्ट ऑफ द पोएट्री जो है वो एक ही चीज़ पे फो, आपको फोकस दिखती है ज़्यादातर, love between the deity and the God. ये मेन उनका एक फोकस रहेगा उनके पोएट्रीज में। वो जो चीज़ों में जो भी लैंग्वेज में बात करेंगे, जो भी लैंग्वेज में वो लिखेंगे, वो वर्नाकुलर्स होंगे जो कि कॉमन मासेस को पता चलेगा। जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, लोकल लैंग्वेजेस का यूज़ यहाँ किया जाता था, लाइक तमिल एंड तेलुगु। तेलुगु और तमिल का ज़्यादातर यूज़ किया जाता था ताकि ये इनके जो मैसेजेस है या ये जो भी बताना चाह रहे हैं वो कॉमन पीपल तक ईजिली पहुँच जाए, कॉमन पीपल उन्हें रीड कर सके, उन्हें रिसाइट कर सके, ये सब इन्हें यहाँ पे इसकी हेल्प मिल जाए कॉमन मासेस को। Presence of priest was not required in Bhakti tradition, as I already told you. ये आपका इंडिविजुअली आपको कनेक्ट करना है भगवान से, यहाँ कोई प्रीस्ट की ज़रूरत नहीं है, जिस तरह से आप करना चाहे उस तरह से आप कर सकते हैं। This made their movement immensely popular. इसके कारण उनकी जो मूवमेंट थी वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने लगी।
है ना। तो ये सब यहाँ पे हमें पता चलता है। और together they laid the foundation of bhakti movement in India, ये सब हमें पता चलता है। Nayanars हो गए या फिर alvars हो गए, इन लोग, ये जो भी सेंट्स थे, विष्णु डिवोटी, Shiva डिवोटी, इन्होंने असली जो शुरुआत की वो इन लोगों के थ्रू हुई है bhakti movement के इंडिया में। तो SOUTH INDIA या सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया से यहाँ पे शुरुआत होती है जो bhakti movement थी इसकी। अब आपको एक, एक आप अभी ये लेक्चर देखते देखते आप ये सोच रहे होंगे कि ये फिर वर्शिप किस तरह से करते हैं। सो ये आपको बता दूं कि जो वर्शिप की जाती है वो थ्री थ्रू सिंगिंग भजन्स ये सब की जाती है ना। भजन जो है उसे गाते हैं और उसके थ्रू ये भगवान की, भगवान को पूजते हैं थ्रू भजन्स। तो भजन्स के थ्रू यहाँ पे वर्शिप की जाएगी और यहाँ पे कोई प्रीस्टली क्लास की इसीलिए ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो लोग हैं वो खुद ही अपने भजन गाते हैं और भगवान के साथ अपने रिलेशन बनाते हैं, लव रिलेशन। सो बहुत ही एक अच्छी बात है। और यही से आप देखोगे तो म्यूज़िक काफ़ी यूज़ होने लगा क्योंकि भजन्स गाते थे। तो ये आ, कुछ चीज़ें हैं जो कि हमारे भक्तिज्म में देखने मिलती है, उनके टाइप ऑफ वर्क वर्शिप जो है वो आपको अभी पता चल गया। उसके बाद हम देखते हैं कुछ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन alvars और nayanars के बारे में। alvars जो थे वो बारह हुआ करते थे। There there were twelve Alvars. Twelve Alvars जो है उन्होंने कंपोज किया था एक text that is Nalariya Divya Prabandham. Nalariya Divya Prabandham उन्होंने बनाया था एक अंडल करके। अंडल जो है was the only female Alvar saint and is referred to Meera of the south, है ना। तो जो मीरा थी, मीरा भाई, वो अगर हम देखें तो वो भी भक्तिज्म से जुड़ी हुई है बट नॉर्थ साइड की। अगर साउथ में अगर देखते हैं तो अंडल करके जो है वो एक फीमेल alvars सेंट है। सो ये alvars के बारे में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन याद रखनी है। उसके साथ साथ nayanars की अगर बात करें तो they were originally a group of 63 Tamil saint. यहाँ पे 63 तमिल सेंट थे और इन्होंने अगर हम देखते हैं तो एक्सट्रीम एसेटिज्म, ये इनका सबसे बड़ा एक फीचर था जिसके थ्रू ये अपने लार्जर गोल्स अटेन कर रहे थे। एक्सट्रीम एसेटिज्म यानी बहुत संन्यासी वाला जो जीवन होता है वो जीने में लाइफ लाइफ वो उस तरह की लाइफ में बिलीव रखते थे nayanars. उसके साथ साथ the three Nayanars that is Appar, Sambandar और सेकंड है सुंदरर। सुंदरर ये हो गए। ये they compiled a collection of poems और इन्होंने जो बनाए थे उसे तेवरम कहा जाता है। इन टेंथ सेंचुरी AD में तेवरम बनाया गया बाय अपार, संबंदर एंड सुंदरर। तो ये uh, कुछ तीन nayanars हैं जिन्होंने तेवरम को बनाया। ये बहुत फैक्चुअल चीज़ है, कभी-कभी इसका वन लाइनर क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। Among Nayanars were Brahmins. Brahmins खुद हुआ करते थे nayanars में और नोबल्स हुआ करते थे, बट उसमें अगर हम देखते हैं तो ऑयल मंगर भी हुआ करते थे। ऑयल मंगर्स कौन होते तो हम कह सकते हैं कि ट्रेडर्स या फिर डीलर्स जो होते हैं ऑयल के, उन्हें कहा जाता है, तो वो भी हुआ करते थे, सिर्फ ब्राह्मण्स ही नहीं। तो यहाँ पे सभी तरह के हमें कुछ तरह के लोग भी देखने मिले nayanars में, और इन लोगों ने प्रीस्टली क्लास को यहाँ पे अपोज भी किया था। तो वो खुद ब्राह्मण भी थे but they oppose the priestly class, और कास्टिज्म और ये सब उन्होंने नहीं रखा था। एक इगैलिटेरियन सोसाइटी या फिर हम कहेंगे इक्वालिटी जहाँ रहेगी उस तरह की सोसाइटी ये बनाना चाहते थे। सो यहाँ हम देखते हैं alvars और nayanars में का आपको डिफरेंस पता चल चुका है।
इनके बाद एक और सेक्ट हमें देखने मिला, यही भक्ति सेंट्स में, सेंट्स का, जो कि साउथ में फिर से हमें देखने मिला और उसे कहा जाता है वीर शैव या फिर हम कहेंगे लिंगायत। तो ये एक मूवमेंट चली है वीर शैव मूवमेंट या फिर लिंगायत ने एक मूवमेंट चलाई है ट्वेल्थ सेंचुरी AD में। सो ये वीर शैव मूवमेंट या फिर लिंगायत मूवमेंट ये क्या होती है देख लिए। तो वीर शैव जो है वो कौन होते हैं, तो शैवाइट सेक्ट होते हैं हिंदुइज्म के, यानी जो शिवा जो है लॉर्ड शिवा उन्हें फॉलो करते हैं, उन्हें वर्शिप करते हैं, वो होते हैं वीर शैव। और इन्होंने एक मूवमेंट चलाई है that emerged in twelfth century AD in Karnataka during the reign of Kalachuri dynasty. Kalachuri dynasty का जब रीन चल रहा था उस टाइम पे इन्होंने कर्नाटक में ये लोग इमर्ज हुए और उन्होंने बाद में एक मूवमेंट चलाई। मूवमेंट कैसी थी? They oppose elaborate rituals, rituals को अपोज किया गया जो हिंदू प्रीस्ट हमें करने कहते थे कि आप ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, ये यज्ञ कीजिए, वो पूजा कीजिए, इस, इस तरह से ये, तो ये सब चीज़ों को इन्होंने अपोज किया। उसके साथ साथ इन्होंने एक सो, ये जो सेक्ट है इसके फाउंडर जो है उनका नाम है बासवन। बासवान जो थे उन्होंने इसे इसे बनाया था ये सेक्ट को, जिसे हम वीर शैव या फिर लिंगायत कहते हैं। तो ये इन, इनके फाउंडर का नाम है, आप अच्छे से याद रखेंगे। ये भी एक सेंट हुआ करते थे। सो, कभी कभी एग्जाम में आपको वन लाइनर क्वेश्चन आ सकता है। The followers were Veerashaiva heroes of Shiva, Veer यानी हीरोज और शैव यानी शिवा, शिवा हीरोज ऑफ शिवा और Lingayat that is wearers of Shivling, जो शिवलिंग पहनते हैं उन्हें कहा जाता है लिंगायत। तो ये होते हैं वेयर वेयरर्स ऑफ शिवा या फिर सॉरी शिवलिंग या फिर हीरोज ऑफ शिवा। तो ये इस तरह से कुछ मूवमेंट चली जिन्होंने अपोज किया रिचुअल्स जो भी हिंदू प्रीस्ट हमें करने कहते थे वो। सो ये ट्वेल्थ सेंचुरी AD में चली, इन कर्नाटका में ये लोग थे, तो साउथ में ये एक और मूवमेंट चली। सो इस तरह से भक्ति मूवमेंट जो थी ये SOUTH INDIA में काफ़ी अच्छे पेस में हमें चलती हुई दिखती है। तो वीरशैव मूवमेंट में मूवमेंट जो चली उसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेते हैं, उसमें और क्या क्या था। उन्होंने सबसे पहले वर्शिप करना है शिवा को in his manifestation as लिंग, जो शिवलिंग होती है उसको हमें वर्शिप करना है। Wearing linga on left shoulder, left shoulder में लिंग जो होता है शिवलिंग उसे पहना जाता है। शिवलिंग कैसा होता है आपको पता है, इसलिए उन्हें लिंगायत कहा जाता है। बरिंग देयर डेड्स है ना, instead of cremating them. So उन्होंने क्रिमेटिंग नहीं किया, बरी किया, तो इसका मीनिंग ये होता है कि उन्होंने यहाँ पे किसी को क्रिमेट करने यानी किसी को जलाने से अच्छा यहाँ पे उन्होंने ये चाहा, चाहा कि यहाँ पे किसी को दफनाया जाए, क्योंकि वो ये बिलीव रखते थे कि जैसे कि आप देखते हैं कि पहले जो हिंदुइज्म और ये सब था उसमें पहले या अभी भी हिंदुइज्म में ये प्रथा है कि उसे क्रिमेट किया जाता है। सो ये बिलीव रखते थे कि जो डिवोटी है वो यूनाइटेड हो गया अभी शिवा के साथ, तो अभी वो इस जो वर्ल्ड है उसमें रिटर्न नहीं आने वाला, इसलिए वो सब चीज़ें यहाँ पे नहीं की जाएगी। उसके बाद the question the theory of rebirth, उन्होंने यही पूछा था कि अगर पुनर्जन्म होता है, आपका रीबर्थ होता है, तो बताइए किस तरह से आप इसे प्रूव कर सकते हैं कि पुनर्जन्म होता है। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे चली। Challenging the caste system, caste system को बहुत तगड़ा चैलेंज किया गया।
इक्वालिटी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया गया, इनकरेजिंग पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज जो कि, और उन्होंने सपोर्ट किया post puberty marriage. Post puberty marriage होने यानी होता है कि प्यूबर्टी की एज कंप्लीट हो जाने के बाद मैरिज कराया जाए, ना कि प्री प्यूबर्टी, प्यूबर्टी के पहले नहीं कराया जाए। सो ये कुछ चीज़ें आप याद रख लीजिएगा। और उन्होंने ये भी, इसको भी सपोर्ट किया कि विडो जो है उन्हें, उनका रीमैरिज भी होना चाहिए, क्योंकि पहले सोसाइटी में विडो रीमैरिज ये अलाउड नहीं था। So they supported widow remarriage and they supported post puberty marriage. अब हम दो स्कूल्स के बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं जो भक्तिज्म में आपको पढ़ने मिलती है। एक है सगुन स्कूल और एक है निर्गुण स्कूल। सगुन स्कूल और निर्गुण स्कूल जो है इसमें हम देख लेते हैं क्या एक सगुन स्कूल है, एक निर्गुण स्कूल है। इनके बीच के डिफरेंस देख लेते हैं, इनके बारे में कुछ फीचर्स जान लेते हैं। निर्गुण स्कूल जो है वहाँ पे Bhakti saints were divided into two school depending on the way of they imagine God, है ना। तो निर्गुण स्कूल हो या सगुन स्कूल है, ऐसे दो में उन्हें डिवाइड किया गया था। तो हम सबसे पहले जो देख रहे हैं वो निर्गुण स्कूल देख लेते हैं। सो वर्ड से आपको पता चला निर और गुण। निर्गुण यानी they imagine God as a formless. God जो है ये फॉर्मलेस है विथ नो एट्रीब्यूट्स और क्वालिटी। गॉड में कोई क्वालिटी एट्रीब्यूट्स नहीं होते, वो फॉर्मलेस है, वो कोई ह्यूमन के बॉडी की तरह या इस तरह से नहीं दिखता है। ऐसा जिनको जो मानते हैं वो है निर्गुण, है ना। तो कोई गुण नहीं है, निर्गुण है। They focus more on acquiring knowledge, है ना। नॉलेज एक्वायर करने में ज़्यादा फोकस करते हैं। दे रिजेक्ट द स्क्रिप्चर्स, जो भी स्क्रिप्चर्स है, जो भी साहित्य लिखे गए उसमें क्या लिखा है क्या नहीं, इन सबको रिजेक्ट किया जाता है। एंड कोई भी तरह की जो आइडल वर्शिप है, मूर्ति पूजा है, उसे यहाँ पे रिजेक्ट किया जाएगा, क्योंकि गॉड जो ये फॉर्मलेस है वो किसी मूर्ति की तरह नहीं दिखता है जो आप उसे मूर्ति बना के उसकी पूजा करेंगे। ये निर्गुण स्कूल वाले मानते थे। और प्रोमिनेंट इसमें जो फिगर्स है, बड़े-बड़े जो लोग हैं इसमें सेंट्स आए इनके यहाँ उभर के सामने, वो थे सेंट कबीर, गुरु नानक, दादू दयाल, ये सब बनते हैं निर्गुण स्कूल के जाने माने सेंट्स। उसके बाद हम सगुन स्कूल देख लेते हैं। तो सगुन स्कूल जो है वो क्या है? तो Saguna school thought of God as having a definite form, quality और positive attributes and the God manifest himself in incarnation such as Rama and Krishna. So यहाँ पे ये माना जाता था कि uh, जो भगवान है वो कोई डेफिनाइट एक फॉर्म में है, उसकी एक क्वालिटी है, पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स है उसमें, और गॉड जो है वो uh, हमेशा कुछ ना कुछ अवतार लेते रहते हैं, जैसे कि राम हो गया, राम के बाद कृष्ण आते हैं, उनके पहले अगर देखेंगे तो जितने भी विष्णु जी के अवतार है वो ये सब माने जाते हैं सगुन स्कूल में। तो इनकारनेशन जो है ये भी यहाँ पे माना जाता है। और ये भी कहा गया कि spirit is to be found in the idols and images, है ना। तो भगवान की जो भी स्पिरिट है वो आपको आइडल या फिर इमेजेस में देखने मिलेगी, तो वो उनकी हमें वर्शिप करना चाहिए, उन्हें होम या फिर टेंपल में उन्हें हमें पूजना चाहिए। They are more focused on love and devotion, है ना। तो ज़्यादा फोकस रखते थे अपना लव एंड डिवोशन पे, जैसे कि जो निर्गुण वाले वो ज़्यादा नॉलेज गेन करने में रखते थे, तो ये लव और डिवोशन, भगवान के प्रति जो भी डिवोशन है उस पर ज़्यादा ये फोकस रहते थे। They accepted spiritual authority of the Vedas. उन्होंने जैसे कि निर्गुण जो थे उन्होंने रिजेक्ट किया था, इन्होंने ये जो स्पिरिचुअल अथॉरिटी है वेदा की उसे इन्होंने एक्सेप्ट किया था। और उन्होंने ये भी कहा था कि ह्यूमन गुरु की ज़रूरत होती है as a mediator between God and his devotee. तो एक गुरु होगा, उसके थ्रू आप भगवान तक के तक आपका जो भी है वो एक मेडिएटर का काम करेगा और अपने डीओटी के बीच में। बट प्रीस्टली क्लास जैसा मीडिएटर नहीं होगा जो आपको कुछ प्रथा, कुछ पूजा करने बोलेगा, पूजा पाठ या फिर जो भी यज्ञ जैसी चीज़ें, सिर्फ आपको जो भी आ, किस तरह से ये प्रोसेस में जाना है ये इसका नॉलेज देते रहेगा वो गुरु आपको। तो ये मेन डिफरेंस था, है ना। तो ब्रूसली क्लास और उस गुरु में रामानुज हो गए, उसके साथ साथ रामानंद हो गए, चैतन्य महाप्रभु हो गए, ये सब इस स्कूल ऑफ थॉट के थॉट में आते हैं जो कि सहगुण है। ये जाने माने कुछ सेंट हैं जो यहाँ के हमें पता चलते हैं सहगुण स्कूल के। सो भक्ति सेंट में हमने दो प्रकार के स्कूल देखी, एक देखी निर्गुण और एक देखी सहगुण। निर्गुण यानी गॉड फॉर्मलेस है और सहगुण यानी गॉड जो है ये, ये, ये किसी फॉर्म में है, उनका पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स है, ये सब चीज़ें क्वालिटी है, यहाँ क्वालिटी नहीं है। तो ये सब चीज़ें आपको अभी पता चल चुकी है। दो स्कूल्स जो है bhakti movement के वो भी आपको पता चल चुके हैं। अब जो मेन पार्ट है जिसमें आपको वन लाइनर क्वेश्चन बनने के और ज़्यादा चांसेस बनते हैं वो है प्रोमिनेंट भक्ति सेंट्स। अब हम कुछ भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ेंगे और भक्ति सेंट्स को पढ़ते पढ़ते हम उनके किए हुए कुछ जो भी यानी उनका जो भी इंपॉर्टेंस है वो भी हम स्टडी करेंगे, जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम बहुत सिंपल स्टडी करेंगे। हमें क्या क्या देखना है, हमें नाम देखना है, ईयर एंड प्लेस देखना है, वो कहाँ के थे और डिटेल्स कुछ उनके बारे में जानना है क्या क्या आएगी। सो, सबसे पहले हम जिन्हें स्टडी करने वाले हैं वो है आदि शंकरा। आदि शंकरा जो है वो एट्थ सेंचुरी AD में रहे रहे हैं और प्रोबेबली वो केरला के थे ऐसा माना जाता है। आदि शंकरा ये अद्वैत यानी नॉन ड्यूअलिज्म को स्कूल ऑफ वेदांत फिलोसॉफी के प्रोपोनेंट थे। सो, आपको छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ Advaita that is non dualism के बारे में और वेदांता फिलोसॉफी। वेदांत यानी वेद के अंत जहाँ पे होते हैं, वेद की शुरुआत में अगर आप देखोगे तो प्रेयर्स, रिचुअल्स और ये सब दिए हैं। अंत में जो दिया है वो है कि पाथ ऑफ सैल्वेशन, आपको मोक्ष हासिल किस तरह से होता है वो। सो, ये अंत की चीज़ें यहाँ पे फॉलो की जाएगी, जिस जिस पाथ से आपको सैल्वेशन मिलेगा वो चीज़ें। सो इसे वेदांत फिलोसॉफी कहते हैं और अद्वैत यानी नॉन डुअलिज्म कहा गया है। तो डुअलिज्म जो है वो हिंदुइज्म में सबसे ज़्यादा बार कहा गया है। उसमें कहा गया कि आत्मा और परमात्मा ऐसे दो एंटिटी होते हैं, आत्मा से ऊपर होती है परमात्मा और परमात्मा जो है वो सब पूरे यूनिवर्स में हर जगह पे शामिल है, हर एक लिविंग थिंग में वो शामिल है। बट यहाँ पे ये कहा जाता है कि ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ आत्मा को ही यहाँ पे कहा जाता है, आत्मा ही सब कुछ है। सो डुअलिज्म नहीं है, इसका मतलब आत्मा और परमात्मा नहीं अलग अलग नहीं है, आत्मा और परमात्मा एक ही है। ये होता है नॉन डुअलिज्म। तो ये जिन्होंने ये फिलोसॉफी वो है Adi Shankara. The school believes in identity of Atma and Brahman ultimate reality, है ना। तो ये एक ही है, जैसे कि मैं आपको बता दूं आत्मा और ब्राह्मण या फिर आत्मा और परमात्मा भी कह सकते हैं। सेकंड जो आते हैं नाम उनका है रामानुज। रामानुज ये तमिल ब्राह्मण थे और one zero one seven AD से तो one one three seven AD तक ये रहे और ये Tamil Nadu में इनकी जो प्लेस है वो Tamil Nadu था। He was major exponent of Shri Vaishnavism. Vaishnavism tradition जो चला उसके वो एक्सपोनेंट थे। वैष्णविज्म यानी आपको पता है कि जो विष्णु के या फिर विष्णु के इनकारनेशन है उन्हें मारने वाले मानने वाले वो सब होते हैं वैष्णविज्म के। And the chief proponent of wish so ये विशिष्ट अद्वैत फिलोसॉफी है या फिर ये सब स्कूल है वेदांता फिलोसॉफी की। फिर से जैसे कि वेदांता फिलोसॉफी के आपने अद्वैत ये देखा तो ऐसे विशिष्ट अद्वैत जो है ये रामानुजाचार्य ने लाया था, ये शंकराचार्य ने लाया था जो अद्वैत है वो। तो विशिष्ट अद्वैत के बारे में आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, एक बेसिक आइडिया। तो विशिष्ट अद्वैत में ऐसा कहा जाता है जैसे कि वैष्णविज्म ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं तो एक एक ही डिविनिटी होती है, एक ही गॉड होता है। जैसे कि हम देखते हैं कि विष्णु जी तो लॉर्ड विष्णु में के ही हम सब पार्ट है, ये कहा जाता है विशिष्ट अद्वैत में। ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है about Vishisht Advaita sub school of Vedanta philosophy. So यहाँ भी नॉन डुअलिज्म कहा गया, एक ही कहा गया है, बट क्वालिफाइड होल है ना, तो of qualified whole but is characterised by multiplicity. So यही चीज़ है जो मैंने आपको बताई कि हम सब उसके पार्ट है। In other word it all diversity sub subsuming in the underline unity, qualified monoism कहा जाता है, सब एक है। उसके बाद श्रीरंगम जो है, रंगनाथ टेम्पल है Tamil Nadu में, इज एसोसिएटेड विद इस ट्रेडिशन। इस ट्रेडिशन से एक और जो जुड़े हैं वो है श्रीरंगम नाथ टेम्पल इन Tamil Nadu. सो ये अगर हम देखते हैं तो ये टेम्पल जो है वो रामानुजाचार्य से एसोसिएटेड है। उसके बाद हम ये ट्रेडिशन से एसोसिएटेड है इनके। सो ये दो जो आए Bhakti saints, ये हमें पता चलते हैं कि केरला और एक Tamil Nadu से आए, आदि शंकराचार्य और रामानुजाचार्य। उसके बाद जो हम नेक्स्ट देखते हैं दैट इज माधवाचार्य। माधवाचार्य ये कन्नड़ सेंट है और 1238 से 1317 AD तक ये रहे, कर्नाटक से है। उसके साथ साथ ही was chief proponent of Dvaita Dvaita school of Vedanta philosophy. एक और स्कूल वहाँ पे हमें पता चलती है वो है दैवत स्कूल। तो दैवत स्कूल जो है, सो, उसके बाद जो आते हैं द्वैत स्कूल, इसकी थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन। द्वैत स्कूल वाले ऐसे मानते हैं, डुअलिज्म में बिलीफ रखते हैं, जैसे कि आ, सब सेपरेट है, यहाँ पे एक गॉड है और हम सब जो है ये अलग है। सो ये स्कूल ये चीज़ों पे बिलीफ रखने वाले होते हैं माधवाचार्य, जिन्होंने लाई थी जो स्कूल है उनके कहा जाता है द्वैत स्कूल, जिसे डुअलिज्म फॉलो किया जाता है। He named his philosophy Tattvavada. इस फिलोसॉफी का तत्व सॉरी तत्ववाद कहा गया है, इस फिलोसॉफी को तत्ववाद कहा गया है। As per him there lies a fundamental difference between Atma and Brahman. मैंने यही आपको बताया, ब्राह्मण एंड आत्मा। ब्राह्मण कहेंगे हम, यानी uh, एक हो गया हम इंडिविजुअल सोल हो गया, और सेकंड है कि गॉड विष्णु या फिर अल्टीमेट रियलिटी, ये दोनों अलग है। ये चीज़ ड्यूअलिज्म में बताई जाती है, ये ऑलरेडी मैंने आपको बता चुका हूँ। He was a critic of Adi Shankara's Advaita Vedanta and Ramanuja's Vishisht Advaita Vedanta. इन दोनों को इन्होंने अपोज किया था, क्योंकि अगर हम देखते हैं कि आदि शंकरा की जो अद्वैत वेदांत था उसमें ये कहा गया है कि नॉन डुअलिज्म, और जो रामानुज का विशिष्ट अद्वैत वेदांत है उसमें ये कहा गया है कि non dualism of qualified souls, है ना। तो ये सब जो चीज़ें इसको इन्होंने अपोज किया था माधवाचार्य। तो ये तीन सेंट्स बनते हैं जो कि सदर्न इंडिया से हमें देखने मिले, जो कि वेदांत फिलोसॉफी से जुड़े हुए हैं। वेदांत क्या होता है पता है, end of all Vedas. Next हम जो देख रहे हैं वो महाराष्ट्र की तरफ आते हैं। अब साउथ से ऊपर थोड़ा सा, सो निम्बार, निम्बार्क जो है ये हम देखते हैं तो थर्टीन सेंचुरी AD में महाराष्ट्र के थे, but later he migrated to Mathura, Mathura में माइग्रेट हो गए। ही वॉज वैष्णव सेंट, वो वैष्णव सेंट थे and chief proponent of Dvaita Advaita philosophy. Dvaita और अद्वैत फिलोसॉफी दोनों को मानते थे, डुअलिज्म में भी और नॉन डुअलिज्म दोनों में ये बिलीव रखते थे। तो ये डुअलिटी भी और non duality at the same, dualistic and non dualism इसे कहा जाता है। तो डुअलिज्म क्या है, नॉन डुअलिज्म क्या है, दोनों चीजें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। ओके, सो, इन्होंने जो कम्युनिटी बनाई थी जिसमें ये दोनों फिलोसॉफी है उसे निम्बार्क संप्रदाय कहा जाता है, निम्बार्क संप्रदाय। तो basic practice of this community consist of worship of Shri Radha Madhav. Radha Madhav जो है उनकी वर्शिप की जाती थी with Shri Radha being the personified and inseparable part of Shri Krishna, है ना। तो इन दोनों की राधा यानी कि आप जानते हैं कि राधा जो श्री राधा माँ है वो और माधव यानी श्री कृष्ण, तो इन दोनों की यहाँ पे वर्शिप की जाती है। निम्बार्क का जो है ये महाराष्ट्र से एक और सेंट हमें देखने मिलते हैं, भक्ति सेंट। नेक्स्ट जो हमें देखने मिलते हैं भक्ति सेंट वो है रामानंद। रामानंद जो है ये उत्तर प्रदेश में इनकी प्लेस है, उसके साथ साथ 1300 से 1380 AD में ये हुआ करते थे। उसके साथ साथ वैष्णव सेंट थे। ही कंसिडर्ड द रामानंदी संप्रदाय, ये ही ये फाउंडर थे रामानंदी संप्रदाय के, उन्हीं के उन्हीं के नाम पे ये रखा गया था। तो he was largest ascetic community in India, है ना। ये बहुत बड़े एसेटिक यानी बहुत बड़े जो संन्यासी होते हैं उनकी ये कम्युनिटी है। He was the devotee of Lord Ram को डिवोटी होते हैं। He made an attempt towards the synthesis between Advaita Vaidya and Vaishnava Bhakti, है ना। अद्वैत वेदांत जो हमने देखा वो जो जिसे हम कहते हैं डुअलिज्म, और उसको जोड़ा है वैष्णव भक्ति से यानी विष्णु की भक्ति से। कबीर और रविदास जो है ये इनके डिसिपल हुआ करते थे रामानंद के। He was the first to use Hindi in propagation of teaching, है ना। तो यूपी में सबसे पहली बार टीचिंग में हिंदी यूज करने वाले ये पहले होते हैं जिनका नाम होता है रामानंद। और Saint Kabir and Saint Ravidas जो है ये सब इनके शिष्य थे, इनके डिसिपल थे। उसके बाद जो नेक्स्ट आते हैं वो है Vallabhacharya. He was the Telugu saint, 1479 से 1531 AD तक ये नॉर्थ इंडिया में थे। उसके साथ साथ he was the founder of Krishna centred Pushti Marg sect. Pushti Marg संप्रदाय, पुष्टि मार्ग संप्रदाय जो होता है ये हम कहते हैं कि ये वैष्णविज्म से रिलेटेड है और मेनली ब्रज रीजन में हमें ये देखने मिलता है, जहाँ पे जहाँ पे हम श्री कृष्ण और वैष्णविज्म ये सब हमें देखने मिलेगा, वो Braj region. He propounded the philosophy of Shuddha Advaita, that is pure non dualism, है ना। तो नॉन ड्यूअलिज्म जो कहा गया है कि ये सब एक ही है, आत्मा परमात्मा हो गया या फिर ब्राह्मण हो गया। सो ये जो भी चीज़ें हैं ये सब हम कहेंगे कि ये एक ही है, ये प्योर फॉर्म में जो फॉलो करते हैं शुद्ध अद्वैत कहते हैं, ये है वल्लभाचार्य। और एज पर ही मोक्ष या फिर सॉल्वेशन जो है वो आपको हासिल होगा थ्रू स्नेह, that is deep rooted love for God, है ना। तो जो भगवान के प्रति आपके मन में जो लव है उसके थ्रू आपको हासिल होगा स्नेह, ये uh, मोक्ष या सैल्वेशन जिसको स्नेह कहा जाएगा, उसके यानी डीप रूटेड लव को स्नेह कहा जाएगा। और नाथ द्वारा in Rajasthan is the significant pilgrim place of Pushti Marg Sampradaya and is famous for the Shrinath ji temple. Shrinath ji temple हो गया, या फिर राजस्थान राजस्थान में जो पिलग्रिम है पुष्टि मार्ग संप्रदाय का वो है श्रीनाथ जी टेम्पल। तो ये वल्लभाचार्य से एसोसिएटेड है, ये सब उनके थॉट से एसोसिएटेड है ये जगह। और अगर हम पुष्टि मार्ग संप्रदाय की बात करें, सो, अगर आपको ये आ, सोच रहे होंगे कि ये पुष्टि मार्ग क्या है, तो पुष्टि मार्ग यानी पुष्टि यानी जो पोषण करता है आपका, वो जो ऐसा मार्ग है जो आपको पोषण करने वाला जो है, जैसे कि श्री कृष्ण वहां तक लेके जाएगा, उस मार्ग को पुष्टि मार्ग कहा जाता है। सो ये पुष्टि मार्ग संप्रदाय है जो कि वैष्णविज्म पे बिलीफ रखते हैं और इसके वल्लभाचार्य जो है उन्होंने इसे इसके फाउंडर होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हम देखते हैं वो है कबीर। कबीर जो थे ये वीवर थे। एक्चुअली ये प्रोफेशन पे क्वेश्चन भी पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे वीवर लिखा हुआ है। 15th century AD में यूपी में यूपी के थे वो 15th century AD के टाइम पे। ये बिलीव रखते थे अपना वैष्णविज्म पे and the strong strong bent to monistic monistic monist Advaita. Advaita क्या होता है आपको अभी पता है। अद्वैत जो है वो सभी एक है, ये चीज़ें मानने वाले, यानी आत्मा परमात्मा ये या फिर ब्राह्मण ये सब एक है, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। Philosophy signifying the presence of God inside every person, everything सबके अंदर है ये और आ, ये एक ही है। He was the disciple of Ramanand. Ramanand के ये डिसिपल थे and he belong to Nirgun school, जो कि कहते थे कि जो गॉड है ये फॉर्मलेस होते हैं and criticise the orthodox ideas of discriminatory caste system. ये सब ऑर्थोडॉक्सी या फिर कास्ट सिस्टम इन सबको उन्होंने एक तरह से अपोज किया था और इनके जो फॉलोअर होते हैं उन्हें कबीर पंथीज कहते हैं। His ideas have been compiled in the text Bijak. Bijak करके एक टेक्स्ट है, उसमें इनके आइडियाज डाली गई है कबीर की। Kabir verses were also incorporated in Adi Granth. Adi Granth जो है सिखिज्म का जो टेक्स्ट है, सिख कम्युनिटी से रिलेटेड, उसमें भी कबीर के बारे में लिखी हुई है, उनके जो भी वर्सेस है वो दिए हुए हैं। नेक्स्ट आते हैं गुरु नानक। गुरु नानक 1469 से 1539 तक पंजाब में थे। उसके साथ साथ he was he said to have been inspired by Kabir, है ना, तो कबीर से इंस्पायर्ड थे ऐसा माना जाता है। And he belong to Nirgun school, formless है, इसमें वो बिलीफ रखते थे। तो फर्स्ट अमाउंट टेन सिख गुरुज, वो पहले दस जो सिख गुरु होके गए उसमें से पहले थे और सिखिज्म के फाउंडर गुरु नानक जो है उन्हें कहा जाता है, वही थे, उन्होंने सिखिज्म ये लाया था। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो वो थे नरसिंह मेहता। नरसिंह मेहता जो थे वो 15th century AD में थे गुजरात में। He was saint poet belong to Vaishnav sect, है ना, तो विष्णु को मानने वाले ये। उसके साथ साथ he was great contribution to Gujarati literature and his famous bhajan Vaishnav Jan To, है ना, वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे, है ना, तो जो दूसरों की पेन जानता है वही विष्णु का असली भक्त है, विष्णु विष्णु का ये माना जाता है। ये गांधी जी का फेवरेट जो भजन है वो नरसिंह मेहता ने ही, ने, मेहता द्वारा ही वहाँ पे लिखा गया है। उसके साथ साथ Narasimha Mehta was also referred to Adi Kavi, इनको आदि कवि भी कहा जाता है, ये गुजरात के थे। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु जो है वो 1486 से 1534 एडी में वेस्ट बंगाल में थे। उसके साथ साथ he was the Bengali Hindu saint, chief proponent of Achintya Bheda Abheda या गौड़ीय वैष्णविज्म ट्रेडिशन। सो ये अचिंत्य भेद अभेद क्या होता है? तो अचिंत्य भेद अभेद यानी अगर आप देखते हैं तो भेद और अभेद की बात करें तो भेद यानी डिफरेंट या अभेद यानी एक। यहाँ पे ये भी कहा गया कि सब चीज़ें अलग है और ये भी कहा जाता है कि सभी चीज़ें डिफरेंट है। ये कैसे? सो, जैसे कि हम इंडिविजुअल सोल और गॉड है, ये एक भी है और अलग अलग भी है, डिफरेंट भी है, ये यहाँ पे कहा गया है। जैसे कि जो आत्मा और जो परमात्मा यानी सोल और जो सुपर सोल है वो क्वालिटी वाइज तो सेम है बट क्वांटिटी वाइज अलग है। जैसे कि सन है और उसके जो रेज है या फिर जो गोल्ड है और उसके जो पार्टिकल्स है, वैसा वैसा हम एक भी है और अलग भी है। ये होती है भेद अभेद अचिंत्य ये फिलोसॉफी, उसके साथ साथ गौड़ीय वैष्णविज्म, ये एक तरह का वैष्णविज्म है। सो इसे गौड़ीय वैष्णविज्म इसीलिए कहते हैं क्योंकि गौड़ करके एक जगह है, गौड़िया करके एक जगह है, गौड़ा करके एक रीजन है बंगाल का, और वहाँ की ये वैष्णविज्म को फॉलो करने वाले एक कुछ सेंट्स थे, तो उन्हें गौड़ीय वैष्णविज्म कहा जाता है। तो वही विष्णु को फॉलो करने वाले गौड़ गौड़ा रीजन के बंगाल के। सो बीइंग प्रोमिनेंट शगुन सेंट थे। शगुन यानी गॉड जो है, सगुन यानी गॉड जो है ये फॉर्म में है या फिर फॉर्मलेस नहीं है, या फिर उनके कुछ क्वालिटीज़ है, गुण है, तो ये सब जो मानते हैं वो चैतन्य महाप्रभु थे। He also expounded the Vaishnav school of Bhakti Yoga and was adherent of Lord Krishna, है ना। तो वो लॉर्ड कृष्ण को काफ़ी फॉलोअर थे and he popularise the kirtans as a form to worship Krishna, है ना। तो कृष्ण के लिए कीर्तन गाया करते थे, रिलीजियस सॉन्ग्स जिसे कहते हैं। इस्कॉन जो है, ISKCON has taken its inspiration from its his teaching. तो इस्कॉन वाला जो है वो फॉलो करते हैं चैतन्य महाप्रभु के टीचिंग्स, एंड उन्होंने जो लिखा है वो है शिक्ष Shikshashtakam, okay, and which is Gaudiya Vaishnav prayer in eight verses. Eight verses में उन्होंने गौड़िया वैष्णविज्म की प्रेयर लिखी है, that is Shikshashtakam, okay, Shikshashtakam. उसके बाद नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हम देख लेते हैं वो है शंकरादेव। शंकरादेव जो है वो 1449 से 1568 तक रहे आसाम में। He was the Vaishnav saint scholar, poet, playwright and socio religious reformer भी थे आसाम के। उन्होंने जो फिलोसॉफी लाई थी, उसी से प्रोपोगेट किया था, वो था एक शरण धर्म। सो एक शरण यानी एक ही जो है, यानी इनकी जो भी भक्ति रहेगी वो वर्शिप ऑफ विष्णु जो है इन्हीं के अराउंड ये चलते रहेगी, centering around the worship of Vishnu यही रहेगा। तो एकाशरण धर्म है in the form of Lord Krishna, यानी विष्णु जी का ही अवतार था, और इन वन गॉड, एक ही गॉड पे ये बिलीव रखते थे in the form of Lord Krishna. जो सत्राज है are institutional centres of monastery associated, एकाशरण धर्म। तो सत्राज जो होते हैं वो मोनेस्ट्री को कहा जाता है जहाँ पे वैष्णव सेंट जो है ये रहते हैं और ये इसी से एसोसिएटेड है। उनके फेमस वर्क जो है वो है कीर्तन घोष, जो कि ब्रजावली में लिखा गया है। ब्रजावली ये ऐसी लैंग्वेज है जो जिसमें मैथिली और असमीज जो है इसे मिक्स किया जाता है, तो ये बन जाती है ब्रजावली। ब्रजावली में लिखा है माधव देव जो है वो इनके सक्सेसर बनते हैं शंकरादेव के। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं सूरदास। सूरदास जो थे ये 1478 से 1580 AD तक नॉर्थ इंडिया में रहे। उसके साथ साथ he was blind from birth and was a devotee of Lord Krishna के डिवोटी थे। वो सगुन स्कूल में uh, अपना बिलीफ रखते थे और डिसिपल थे वल्लभाचार्य के, वल्लभाचार्य जो हमने देखे, और उन्होंने जो भी कंपोज किया उनके कंपोजिशन को सुर सागर कहा जाता है, सूरदास ने जो लिखे हुए। उसके बाद नेक्स्ट जो हमें देखना है वो है मीराबाई। मीराबाई 1498 से 1546 तक रहे राजस्थान में। Born in royal family, she was devotee of Lord Krishna. She treated Lord Krishna as her husband and composed bhajan that is short religious songs for him, है ना। तो लॉर्ड कृष्ण को काफ़ी बहुत बड़ी भक्त थी मीराबाई, और उन्होंने लॉर्ड कृष्ण को ही अपना हस्बैंड माना हुआ था और उन्हीं के वो डिवोशन पे डिवोशन करती थी।
through bhajans, short religious songs जो है वो। और उनका सबसे मेन जो एक पॉपुलर कंपोजिशन है वो आज भी हमें सुनने मिलता है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ये। उसके बाद दादू दयाल, दादू दयाल जो थे 1544 से 1603 में गुजरात में रही। Rejected the authority of Vedas, जो अथॉरिटी के वेदा थे उसे रिजेक्ट कर दिया, कास्ट सिस्टम को रिजेक्ट कर दिया और external form of worship such as visit to temple या फिर पिलग्रिमेज में जाना, ये सबको रिजेक्ट किया था दादू दयाल ने। उन्होंने ये कहा था कि जप कीजिए, एक कॉन्सेंट्रेशन से के साथ जप कीजिए, भगवान का नाम रिपीट करते रहिए, यही आपका वर्शिप करने का तरीका होगा। और उनके फॉलोअर को दादू पंथीज कहा जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट देखने मिलते हैं वो है ज्ञानेश्वर। थर्टीन सेंचुरी AD में महाराष्ट्र में रहा करते थे। वो विठोबा जो है, जो कि लॉर्ड विष्णु के एक अवतार माने जाते हैं बाय वारकरी सेक्ट, ऐसे मानते हैं कि वो वो, वो विठोबा जो है ये लॉर्ड विष्णु ही है। सो विठोबा को ये फॉलो करते हैं, उन्हें ये वर्शिप करते हैं। उन्होंने ज्ञानेश्वरी लिखी हुई है। ज्ञानेश्वरी एक कमेंट्री है ऑन भगवत गीता और उन्होंने अमृत अनुभव भी लिखा हुआ है। ये दोनों जो वर्क्स है वो उन्होंने मराठी में लिखे हुए हैं और कंटेम्प्ररी है वो of another great Marathi philosopher that is Namdev. Namdev भी उन टाइम उस टाइम पे हुआ करते थे जिस टाइम पे ज्ञानेश्वर हुआ करते थे। अब हम नामदेव जो है, सेंट नामदेव, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। 1270 से 1350 तक नामदेव जो थे ये महाराष्ट्र में थे। He was also significant to Warkari sect, है ना। वारकरी सेक्ट जो है ये भी उसमें एक एसोसिएटेड थे उनसे, और हिंदुइज्म का जो कि लॉर्ड विठोबा को मानते हैं, उनकी जो राइटिंग थी जिसमें गुरु ग्रंथ साहिब जो है होली टेक्स्ट ऑफ सिखिज्म, उसमें भी इनकी कुछ जो राइटिंग्स है वो बताई गई है, इनकी कुछ टीचिंग्स और ये सब इनकी फिलोसॉफी उसमें बताई गई है गुरु ग्रंथ साहिब में, जो कि होली टेक्स्ट ऑफ सिखिज्म सिखिज्म है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं वो थे एकनाथ। 1533 से 1599 में महाराष्ट्र में रहे एकनाथ। He was Warkari saint, ये भी वारकरी ही थे। वारकरी सेक्ट जो है ये किसे मानते हैं आपको पता है, ये विठोबा, लॉर्ड विठोबा को जो मानते हैं उन्हें वारकरी सेंट कहा जाता है। Was influence by Sufi mysticism, Sufism से ये काफ़ी इन्फ्लुएंस थे। सूफी हम आगे के लेक्चर में पढ़ने वाले और वेदांत फिलोसॉफी को काफ़ी मानते थे। इन इन्होंने जो आ, लिखा है उसे एकनाथी भगवत कहा जाता है, एकनाथी भगवत जो कि कॉमेंट्री है भगवत गीता पे। तो भगवत गीता जो होगी वो जिस लैंग्वेज में रहा करती थी उसे ये मराठी में ट्रांसलेट करके लोगों के वो चीज़ें समझा के देते थे, तो उसमें कमेंट्री लिखते थे ऑन भगवत गीता, जिसे एकनाथ भगवत कहा जाता है। और ज्ञानेश्वर में भी लिखा है जिसको ज्ञानेश्वरी कहा जाता है। सो ये कुछ सेंट रहे जो महाराष्ट्र के हमने देखे, ज्ञानेश्वर, नामदेव और एकनाथ। उनके अलावा देखेंगे और महाराष्ट्र के सेंट तो वो है तुकाराम। सेवनटीन सेंचुरी AD में तुकाराम जो थे महाराष्ट्र में थे, वॉज डिवोटी ऑफ विट्ठल और विठोबा, फिर से वारकरी सेंट सेक्ट से जुड़े हुए हैं। वो फेमस है उनके डिवोशनल पोएट्री को जिनको कहा जाता है अभंग। अभंग वो पोएट्री लिखते थे जो कि जो भगवान के जो डिवोशन वाली चीज़ें हैं वो कुछ प्रेयर्स और ये सब उसमें लिखे जाएंगे भजन की तरह। ही प्रमोटेड कीर्तन, कीर्तन को काफ़ी प्रमोट किया गया। And was a great discriminate and was against, है ना, तो was against great discrimination and caste system, gender sorry gender discrimination और कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट थे पूरी तरह जो तुकाराम थे वो।
उसके बाद नेक्स्ट आते हैं एक और महाराष्ट्र के, वो थे समर्थ रामदास। 1608 से 1681 तक ये रहे AD महाराष्ट्र में। He was the devotee of Lord Ram and Hanuman. Hanuman और लॉर्ड राम जो है उनको काफ़ी ये मानते थे और he was famous for his Advaita Vedanta text Das Bodh. तो अद्वैत वेदांता क्या होता है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ड्यूअलिज्म, नॉन ड्यूअलिज्म वाला। सो नॉन ड्यूअलिज्म वाला जो उन्होंने टेक्स्ट लिखा है दास बोध, ये काफ़ी फेमस है और वो एक समर्थ सेक्ट जो है उन्होंने बनाया। समर्थ रामदास को जो फॉलो करते हैं वो समर्थ सेक्ट में आते हैं। और उसके साथ साथ आप ये देखोगे तो शिवाजी महाराज जो थे had great respect for Saint Ramdas. Saint Ramdas के काफ़ी बड़े फॉलोअर थे शिवाजी महाराज, जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज जो कि महाराष्ट्र के या फिर मराठा के बहुत बड़े एक तरह से जाने माने रूलर रह चुके हैं, लीडर रह चुके हैं। उसके बाद गुरु घासीदास, गुरु घासीदास जो है ये देखते हैं तो 1756 से 1836 AD तक ये छत्तीसगढ़ में रहे। He believed in equality and strongly criticise the caste system. Caste system को बहुत ज़्यादा अपोज किया था और इक्वालिटी पे बहुत ज़्यादा बिलीफ रखते थे। He establish the Satnami community. जो सतनामी कम्युनिटी है वो गुरु घासीदास की है। उसके साथ साथ he was against the idol worship, मूर्ति पूजा को वो बिल्कुल नहीं मानते थे क्योंकि वो निर्गुण स्कूल्स को बिलोंग करते थे। This the sect believes God as Satnam, Satnam he whose name is truth, truth यानी सतनाम है, भगवान का ही नाम जो है वो सत्य है और इनके कम्युनिटी को इसीलिए सतनाम कम्युनिटी माना जाता है। सो, इतने सारे सेंट्स हमने स्टडी किए। ये सेंट्स के बारे में यहाँ जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने बताई उतनी ही इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम के लिए जो है वो इम्पॉर्टेंट है। इतने में से आपके जो क्वेश्चन है bhakti movement से वो आपको मिल जाएंगे। निर्गुण सगुण स्कूल हमने देखा, उसके बाद वर्षैव वीरशैव मूवमेंट या लिंगायत मूवमेंट हमने देखा, alvars देखा, nayanars देखा, उसके बाद हमने ओरिजिन कैसा हुआ ये देखा, हमने मेन फीचर्स देखे भक्तिज्म के, bhakti movement क्या होती है ये देखा, और ये आपको दिख रहे हैं bhakti movement के सेंट। और इस तरह से हमारा आज का लेक्चर रहा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है for upsc and other competitive examinations. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। और अपडेट चाहते हो तो फॉलो और लाइक करें मेरे फेसबुक पेजेस को, Shreyas Badiye और Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन है मेरे फेसबुक पेजेस है। अगर आप मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो फॉलो करें मुझे इंस्टाग्राम पे, Shreyas Badiye the peace lover, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। Shreyas Badiye at the rate D Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।